वेलकम बैग तो वडरफूल सा चैनल दा एसे मेकडेमिक तो कैसे आप लोग आई हो बहुत अच्छे हो आज का जो लेक्चर है इस लेक्चर में we are going to discuss about different forms of energy जो हम लोगों को energy मिलता है for doing various type of work जो भी हम work करते हैं वो work करने के लिए जो भी हमें energy मिलता है वो energy किस तरीके से concept form म आप लोगों को मिलता है from the food that we are going to discuss in this particular video आपको सारे concept में clear करके दूंगा जिस आपको इस लेक्चर को इस वीडियो को लास्त तक पूरा देखना है without wasting our time सब लोग ready हो जाओ नोट्स बनाने के लिए लाट अस बिगिन जो वेन वी टॉक अबाउट different sources of energy तो यहां पर sources of energy क्या होता है तो protein carbohydrate and lipids यहां पर मैंने दिखाया है हम लोगों को जो energy है वह कहां से मिलता है तो for that हम लोगों को किसी source पर depend होना पड़ेगा तो जो source है basically protein carbohydrate and lipids तो जब हम खाना खाते कोई भी हम लोग type K foods consume करते तो from that particular food कोई ना कोई nutrition value आपको मिलेगा वह carbohydrate हो सकता है वह लिपीड हो सकता है वह protein हो सकता है वह vitamin हो सकता है fiber हो सकता है starch यह से बहुत सारे but main source of energy are these three that is carbohydrate protein and lipids तो इसके अंदर जो carbohydrate है it form the major source of energy सबसे ज्यादा जो energy produce होता है it is from carbohydrate only तो यहां पर आप देख सकते है when we talk about carbohydrate तो carbohydrate आपको कब मिलेगा आप कौन से तरीके का खाना consume करेंगे तो you can see यहां पर आप देख सकते हो राइज है wheat है sweet potato है यह potato है then this is मेज जब आप यह इस तरीके का खाना खाते हो इस तरीके का food consume करते हो तो you get lots of amount of carbohydrate इस carbohydrate का energy में conversion करने का जो तरीका होता है that is glycolysis जो हम लोगों ने देखा था oxidization करना पड़ता है और उससे हम लोग को energy मिलता है तो यह actually क्या हुआ carbohydrate source of energy हुआ यह हम लोगों को इस तरीके के food से मिल रहा है when we talk about protein तो protein basically you can see milk meat and all that right तो यहां पर जो pulses को यहां पर खिच्डी भी दिया गया pulses जो होते हैं आपका तूर दाल हो गया मूंग दाल हो गया gram हो गया चना हो गया तो यह सारे जो foodstuff से इससे हम लोगों को क्या मिलता है protein अगेन यह क्या होता है protein वापस से breakdown होता है छोटे छोटे मिल कंजूम करते है ओलिव ऑल कंजूम करते है तो यू गेट lot of amount of lipids and lipids से डिराइव होता है energy तो इस बेसिकली इस प्रोटीन अर्बोहाइडरेट अन लिपिड आर दा में सोर्स ओफ एनर्जी है में सोर्स है अब लोग एक एक चीज़को discuss करेंगे यह जो जो कर्बोहाइडरेट को हम लोग ने पिछले lecture में डिटेल में discuss किया है कैसे इसे energy डिराइव होता है बट अभी हम लोग एक simple सा ओवर्वीव देखेंगे carbohydrate जो है तो carbohydrate के दो टाइप हो सकते हैं कार्बोहाइडरेट इसे simple compound और complex compound हो सकता है वेन वी टॉक अबूट simple compound वापस से दो पार्ट में derived है एक monosaccharide and disaccharide monosaccharide and disaccharide और जो complex compound है वो polysaccharide अगेन जो carbohydrate उसको हम लोग दो compound में divide कर सकते हैं दो sub category बना सकते हैं फर्स्ट वन इस all as simple compound सेकेंड वन इस complex compound वेन वी टॉक अबूट simple में वापस से दो टाइप है एक monosaccharide से disaccharide से वेन वी टॉक अबूट complex carbohydrates देन उसके अंदर एक टाइप है that is called as polysaccharide फिर जब हम लोग monosaccharide की बात करें उसमें कुछ example दिया like glucose like fructose like galactose यह सारे जो है यह सारे क्या है यह monosaccharide के category में बिलोंग करते क्या है यह यह carbohydrate है कहां से मिला ता जो हम लोगों ने serials consume किया तो जो हम लोग ने foodstuff consume किया था वहां से हम लोगों को मिला था तो जब आप कोई भी foodstuff consume करते हैं अगर उसमें तो इसमें से आपको कोई भी उसके अंदर से स्टल्न मिल सकते हैं when we talk about Dysaccharides दाइ सेकराइट में आलटोस लैक्तोस शुक्रोस यह तीन टाइप के आपको इसके हनदर क्या मिल जाते हैं, carbohydrate मिल जाते हैं, when we talk about complex compound of carbohydrate that is polysecret, इसके अंदर starch, fiber और glycogen होता है, तो यह इस तरीके से जो carbohydrate है, carbohydrate को हम लोग अलग-अलग तरीके से हमारे body में पैचान सकते हैं, अलग-अलग तरीके के carbohydrate होते हैं, जिसके अंदर से the major important one is glucose, this glucose is the very simpler form of carbohydrate which is present, which is present in any type of foodstuff, और इसी glucose का हम लोग क्या करते हैं, glycolysis करते हैं, जिसे हम लोगों को energy derived होता है, तो देखो यह जो carbohydrate होता है, carbohydrate होता है, carbohydrate होता है, carbohydrate है, rich source of energy, it is very rich source of energy, it is made up of simpler and more complex molecule, बहुत सारे simple हैं, complex जैसे आपने देखा, simple means monosaccharide and disaccharide, then complex means polysaccharide, excess amount of carbohydrate stored in the body in the form of the complex compound glycogen, जब आपका carbohydrate access हो जाता है आपके body में, तो जो access, यानि कि ज़रुत से ज़्यादा carbohydrate बचा है, वो आपके body में store होता है, because carbohydrate से तो energy मिलेगा, तो कौन से complex form में store हो जाता है, glycogen, polysaccharide के form में store हो जाता है, और आपको पता है कैसे energy मिलता है, जो glucose है, यानि कि carbohydrate है, उसको oxidize करो, oxidize से आपको ATP के form में energy मिलता हो, byproduct में आपको water और carbon dioxide की gas मिलता है, so these are some of the ideas about carbohydrate, अब हम लोग second source पर बढ़तें, protein, अब यह protein क्या होता है, उसको देखेंगे, तो protein सबसे पहले कहां से मिलता है, मैंने आपको बतादा, protein आपको healthy diet, that is meat, egg, dairy product, यह सब आप खाओगे, इस pulses खाओगे, तो आपको क्या मिलेगा, protein मिलेगा, again protein इसे source of energy, तो हम लोगों को consume करना पड़ेगा, अगर हम लोग fast food खा रहे, तो it is not a good source of energy, तो वो आपको खाना नहीं चाहिए, आप लोगों को एक balanced diet consume करना चाहिए, so that you get good amount of energy, your growth is well and good, तो इसके लिए protein जो है, this is very important source, अब यह protein किस तरीके से बनता है, पहले हम लोग उसको detail में समझने की कोशिश करेंगे, so when we talk about protein, तो many amino acids, यह amino acids से बनते हैं, let's say जैसे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर मैंने एक amino acid बना लिया, amino acid का structure कैसे होता है, यह chemical structure है, इसके अंदर एक group present होता है, COOH, COOH, जो group किसी भी compound के साथ अगर दिख जाएगा, तो वो क्या होगा, acid होगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हो, यह कोई compound है, और यहाँ पर क्या दिख रहा है, आपको COOH दिख रहा है, तो यह क्या है, acid है, कोई तो acid है, तो मैंने आपको बता दिया, protein किस से बनाता है, सारे amino acid आगा, अब यह amino acid जब combine होते हैं, when they combine, तो हम लोगों को क्या मिलता है, हम लोगों को protein मिलता है, क्या मिलता है, हम लोगों को protein मिलता है, so कैसे protein मिल रहा है, हम लोगों को समझ में आगा, when many amino acid combined together, we get a protein, तो जब हम लोग कोई भी खाने को consume करते हैं, अगर उसके अंदर तो क्या समझ में हम लोग को, हम लोग को समझ में है, protein are made up of large number of amino acid, protein are made up of large number of amino acid, carbohydrate are made up of glucose, carbohydrate are made up of glucose, polysaccharides, monosaccharides, वैसे ही proteins are made up of large number of amino acid, when this amino acid come together, we get a protein, आया समझ में है, right, so now protein का कुछ हम लोग क्यारेक्टरिस्टिक देखते है, protein are found by bonding many amino acids, clear एक दम कर फेक, we get 4 kilo calorie of energy per gram of protein, अगर आप 1 gram protein कंजूम करते हैं, तो you get 4 kilo calorie of energy, काफी energy है, amino acids are obtained after digestion of protein, जब protein digest हो रहा है, जब हम खाना कंजूम करते हैं, digestion होता है, digestion में क्या होता है, digestion में वो जो energy का source है, चाहिए वो carbohydrate है, चाहिए वो protein है, जो भी है, वो breakdown होते है, तो अगर protein का digestion हो रहा है, तो क् protein breakdown हो रहा है, तो क्या मिलेगा, amino acid मिला है, क्या मिलेगा, amino acid, तो यह यहाँ पर दिया गया हमें, those amino acids are absorbed in the body and transmitted to each organ in cell via blood, very important, अब यह protein का digestion हो गया, protein अपने आपको किस में convert कर ले हैं, बहुत सारे amino acids, अब यह amino acid होता है, यह amino acid पूरे body तक travel करता है, with the help of blood, यह amino acid blood में चला गय तो blood इस amino acid को हर एक organ, हर एक tissue, हर एक cell तक पहुचाता है, क्यों? क्योंकि amino acid जो होता है, यह amino acid हम लोगों का cell का growth करता है, तो अगर suppose यह amino acid मेरे ice में जा रहा है, through blood, तो वहाँ पे ice के cell का growth करेगा, मतलब ice के अंदर कोई growth होगा, अगर वो मेरे leg में जा रहा है, तो मतलब मे energy हम लोग दूसरे-दूसरे काम करने के लिए यूज कर लेते हैं, right, okay, from this amino acid, organ and cell produces various protein necessary for themselves and whole body, देखो, यह जो amino acid पहुचता है organ के पास, cell के पास, तो यह क्या करते हो, organ and cell produces various other protein, और protein बनाते हैं, जिस protein से नएने cells डवलेप होते हैं, नएने growth होते हैं, body डवलेप होता है, body के अंदर growth होता है, so this is the essential, यह जो nutrition है, protein, this is essential for growth, यह basically growth के लिए, but energy हमें मिलता है, therefore it is a source of energy, okay, so this is all about protein, now यह जो protein है, मैंने आपको बता है, यह protein, जब अलग-अलग organ के पास जाता है, protein जाने का मतलब amino acid जाता है, तो वो organ किस तरीके के नए-ने acids बनाते हो, उसका क्या काम हो, उ यह क्या amino acid, protein digest हुआ, breakdown हुआ, amino acid मिला, अगर यह amino acid skin में जाता है, किदर जाता है, मैंने बता है, आपको इस सारे body parts में travel करता है, skin में जाता है, तो वहाँ पे नया protein generate होता है, जिसको melanin बोलते है, और keratin बोलते है, तो this melanin basically, यह जो protein होता है, यह protein हमारे skin को color देने के लिए ह जैसे हम लोग देखे, बहुत सारे लोग बहुत जादे ग्रो रहे होते हैं, कुछ लोग हम बोल सकते हैं कि फोड़ा उनका जो skin होता है, वो dark होता है, यह सारे जो color होते है, यह किस से आता, melanin से आता है, किस से आता, मैला, क्या है यह amino acid है, protein है, keratin के अगर मैं बात करूँ, तो keratin जो होता है, hair growth के लिए होता है, hair का strength, hair का color, यह सब यह condeside करता है, keratin, तो again, क्या है यह जो amino acid है, यह किस का हम बोल सकते काम कर रहा है, यह development का काम कर रहा है, आपके बाल कैसे होने चीए, बाल का color क्या होना चीए, बाल का growth होना चीए, यह उसका काम कर रहा है, तो वै प्रोटीन बनाएगा जो कि बोन के ग्रोथ के लिए डेवलेप्मेंट के लिए बहुत अच्छा होता है अगर यह अमिनोएसिट सेल्स में जाता है तो एंजाइम बनेंगे अलग अलग तरीके के एंजाइम जो फूड में मीक्स करना ब्लड के जितने भी कैमिकल से उसके लेव तो बहुत सारे होर्मोन जनेरेट होंगे जो भी आपका रिप्रोडक्शन के होर्मोन से जो भी आपके ग्रोथ के होर्मोन से वह सारे होर्मोन जनेरेट होंगे अगर यह अमिनाचिट मसल में जा रहा है एक्टिन मसल का डेवलेप्मेंट होगा अगर ब्लड में जा रहा है तो वहां पर hemoglobin antibodies आएंगे जो कि blood का strength, blood का जो हम बोल सकते power होता है, उसको control करते, blood के अंदर clothing के factor को measure करते, बहुत सारे अलग factor को, so hence protein is very important, तो आपको balance diet consume करना protein उसके अंदर होना ची, otherwise आपका जो growth है वो stagnant हो जाएगा, रुख जाएगा, बहुत अच्छी तरीके से growth जोगा, तो very important this protein is, so इसका आपको importance जो है, वो याद रखना है, समझ में आ जाना ची, क्या importance है उस तरीके से आपको अपने diet में हमेशा protein consume करना in proper proportion, okay, so this is all about protein, now let us proceed to next one, that is lipids, अब lipids क्या होता मैंने आपको बता है, देखो carbohydrate हो गया, protein समझ लिए, lipids, carbohydrate किस से बना, बहुत सारे glucose से बना, sugar से सब, right, sugar है, protein किस से बना, amino acid से बना, अब lipid, lipid किस से बना, तो lipid जो है हमारा fatty acid और alcohol से बना है, यानि कि जब lipid का डाइजिशन होगा, तो fatty acid और क्या मिलेगा, alcohol मेंगा, let us see, देखो यह क्या है, तो answer है fatty acid है, यह क्या है, fatty acid है, fatty acid का ऐसे structure होता है, यह compound है, बहुत सारे अलग-अलग है, इसके अंदर organic compound होते है, उसके बाद, जब fatty acid का addition होगा, किसके साथ है, यह देखो जरा, यह alcohol है, यह क्या है, alcohol है, यह O और H group है, O और H, oxygen और hydrogen साथ मेरेगा, किसी भी compound के साथ, that is alcohol, so when fatty acid mix with alcohol, तो हम लोगों को देखो, यहाँ पे क्या मिलता है, यह हम लोगों को मिला, इसी को क्या बोलते है, लिपिट्स बोलते है, तो हम लोगों को क्या समझ में है, when fatty acid mix with, combined with alcohol, we get lipids, when fatty acid combined with alcohol, we get lipids, तो lipids किस से बना, fatty acid, alcohol, protein किस से बना, amino acid से, lipids किस से बना, fatty acid and alcohol, so now when we talk about lipids, now when we talk about lipids, lipids are formed by chemical bond between fatty acid and alcohol, chemical bond होते हैं, किसके बीच में fatty acid and alcohol दोनों जूड जूड जाते, bond बना लेते, covalent bond बना लेते, and hence, the structure overall form जो होता है, that is called as lipids, when lipids are digested, जब यह digest होता है, breakdown होता है, तो वही पार्ट में convert हो जाएगा, fatty acid and alcohol, अब यह fatty acid again different part तक जाएगा, और कुछ ना कुछ काम करेगा, like यहाँ पर दिया, fatty acid are absorbed and distributed everywhere within the body, इसका काम क्या है, molecule called phospholipids, एक हमारे body में generate होता है, phospholipids, जो की क्या है fatty acid है, which are essential for producing plasma membrane, are formed from fatty acid, plasma membrane, परत, तो यह plasma membrane बनाने के लिए fatty acid का काम होता है, दूसरा हम लोग को क्या दिया है, देखो, we get 9 kilocalories of energy per gram of lipid, अगर आपके पास 1 gram lipid है, आप 1 gram lipid consume कर रहे हैं, आपको 9 kilocalories of energy मिलेगा, excess lipids are stored in, edipose connect to tissue in the body, अगर excess lipids हो जाता है, तो हमारा जो skin है, इसके अंदर edipose tissue होता है, उसके अंदर जाकिए store हो जाता है, फिर जब भी energy का requirement होता है, तो यह वापस से, जो stored lipids है, यह energy produce करके हम लोग के body का, जो भी requirement है, उसको पूरा करते हैं, तो क्या समझ में हैं lipids, lipids are made up of fatty acids and alcohol, यह जो fatty acids है, यह अलग-अलग part में जाते हैं, और अलग-अलग part के अंदर यह कुछ न कुछ काम करने की कोशिश करते हैं, जैसे यह plasma membrane बनाते हैं, क्या बनाते हैं, plasma membrane में परत होती है, जो कि जितना चीज required है, उसको इस cell के अंदर आने देगा, जो चीज रिक्वाइड नहीं cell के लिए उसको वहाँ पर फिल्टर कर दे, foreign particle को फिल्टर कर देगा, आने नहीं देगा, तो यह membrane बनाने का काम करता है, energy प्रोवाइड कर करने का काम करता है, अब अम लोग थोड़ा सा और energy का एक source देखेंगे, that is called as vitamin, सब लोगो को पता है, vitamin A, vitamin B, C, D, E and K, so there are lot many types of vitamins और यह vitamin very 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 important for our body growth life process, vitamins are a group of heterogeneous compound of which each is essential for proper operation of various process in the body, देखो, vitamin heterogeneous mixture, बहुत सारे compounds के mixture से बनता है vitamin, और इसका जरूरत compulsory है, यह compulsory है आपके body में रहना चाहिए, because यह body में होने वाले process को initiate करता है, process को बढ़ावा देता है, process को आगे बढ़ाता है, अगर यह नहीं है, तो आपके body में अलग-अलग जो process हो रहे, वो slow हो जाएंगे, halt हो जाएंगे, there are main six type of vitamins, that is A, B, C, D and K, यह six main type के vitamin हमारे body में पाए जाते हैं, इसमें से, out of this A, D, E and K, they are fat soluble, fat soluble मतलब घी oil में यह soluble हो जाएंगे, dissolve हो जाएंगे, whereas B and C, यह जो B and C है, they are water soluble, water में dissolve हो जाते हैं, clear, याद रखने का A, B, C, D, E and K, जिसमें से, A, D, E and K are fat soluble, B and C are water soluble, vitamin like riboflavin, vitamin B2 इसको बोलते हैं, riboflavin है, या तो nicotinamide, vitamin B3 respectively, यह जो vitamin होते हैं, बहुत important होते हैं, they are necessary, बहुत ज़रूरी है for the production of NADS2 and FADS2, NADS2, FADS2 क्या था, glycolysis में, देखो यह product बन रहा था, जिसकी वज़े से हम लोगा crap cycle आगे बढ़ रहा था, right, तो इसके production के लिए vitamin की बहुत ज़रूरत पढ़ते हैं, अगर आपके body में vitamin नहीं है, यह B3 vitamin नहीं है, तो NADS2, FADS2 का जो production है, वो slow हो जाएगा, जिसके वैसे glycolysis का process slow हो जाएगा, जिसके वैसे energy का process भी आपके body में slow हो जाएगा, तो कुछ ना कुछ problem आने लाएगा, so this is overall view, overall idea of vitamin, अब हम लोग थोड़े और essential elements पे आजाते हैं, जो हमारे body के लिए required हैं, that is water and fibers, चले सबसे पहले पानी की बात कर लेते हैं, सब लोगों को पाता है, जल ही जीवन है, है ना, तो पानी ही life है, life process, पानी, water, total, body is made up of water, let us see, there is about 65 to 70% water in our body, 75% water है, बाकी 25% जो है other product है, right, contains 70% weight of this one, there is about 60 to 75% water in your body, each cell contain 70% water weight by weight, हर एक cell के अंदर भी 70% पानी ही है, और बाकी other organelles है, blood plasma also contain 90% of water, blood के अंदर जो plasma cells होते हैं, वो भी 90% water consume करते हैं, the function of cell and there by whole body disturbed even if there is a little loss of water from the body, hence water is essential, अगर ये पानी की कमी हो जाएगी, तो सारे जो भी organelles से, organelles से, सब लोग पानी से बने हुए, पानी उनके जादा है और इसी पानी से वो आगे का काम करते हैं, जो भी glycolysis का काम है, oxidation का काम है, energy production का काम है, जो भी काम है, तो अगर ये पानी की कमी होगी, तो यह वाला जो प्रोसेस हो रहा है यह hold हो जाएगा stop हो जाएगा कम हो जाएगा slow हो जाएगा जिससे कोई ना कोई problem आने लगेगा इसके लिए it is very important to drink lot of water during a day अच्छे से जाधा पानी प्यों clean water प्यों और यह water जो है विटेमिन लिपीड्स water along with this fiber are also essential fiber are also essential in fact we cannot digest the fiber however they help in digestion of other substance fiber जो होता है वो हम लोग डाइजेस्ट नहीं कर पाता है हमारा body बट यह fiber दूसरे product को digest करने में मदद करता है और यह जो fiber होता है कि see and the digestion of undigested substance यह जो fiber होता है यह fiber खुद तो डाइजेस्ट नहीं होता है बट दूसरे का digestion में process करता है दूसरे जो भी compound से उनको digest करने में help करता है and जो भी waste product है यह बहार body के eliminate करने के काम में use होता है fiber okay we obtain the fiber from leafy vegetables fruits cereals etc और यह भी जरूरी होता है हमारे body के लिए हम लोग leafy vegetables से fruit से यह जो nutrients है fiber that we obtain so I hope कि सब लोगों बहुत अच्छे concept समझ में आ गया है फटा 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 आज के आज इसको पढ़ लेना है और आपका प्यार तो दिखाना पड़ा पर लाइक कर दो वीडियो को शेर कर दो नए हो चैनल पर सब्सक्राइब कर दो दोस्तों को बताओ सब लोगों को बता हमारे चैनल से जूर जाओ description में बहुत सारे लिंक है उससे जूर जाओ till then have wonderful learning have wonderful day thank you very much